Song is about दो भाई हैं और दोनों साथ में किस तरह से डेली रूटीन की लाइफ जी रहे हैं, कैसे खाते हैं, कैसे बैठते हैं, कैसे उठते हैं, कैसे एक दूसरे का ख्याल रखते हैं, कैसे एंजॉय करते हैं। और ये गाना है भाइयों के कनेक्शन का, और वो कनेक्शन सबको बहुत पसंद आया। और वो कनेक्शन जब मैंने होम इसको प्रिपेयर किया इस गाने को, तो मैंने कनेक्शन लिया था अपने भाई से। ये मेरा छोटा भाई है Sharjeel Khan, and Sharjeel is been working with me जब वो 10th में था, उसके बाद से मेरे साथ काम कर रहा है। तो ग्रो किया है हम दोनों ने साथ में काम करके, और उसके बावजूद हम दोनों का जो रिश्ता है और हमारे बीच में जो छोटी छोटी चीज़ें हैं, तो जब गाना मुझे मिला था तो वो चीज़ों को इस गाने में मैंने जोड़ दिया, क्योंकि हम दोनों भाई हैं और सलमान सर सोहेल सर भी भाई भाई हैं, हम दोनों भाई बहन हैं, तो हम दोनों शायद फ़ौरन कनेक्ट हो गए गाने के साथ में। और शर्जिल इंस्टेंटली कनेक्ट हुआ, क्योंकि जो गाल पे हाथ लगाने वाली स्टेप्स थी या ये स्टेप थी, you know he got this छोटा सा चीज़ वो बताएगा शर्जिल के how he got that into it.
Actually जब ये गाना मिला, मैं इनको बॉस बोलता हूँ बेसिकली काम के टाइम में, तो मैं यहाँ भी बॉस ही बोलूँगा इनको। जब बॉस को ये गाना मिला तो इन्होंने सबसे पहले मुझे कॉल किया कि we got a call, अभी we got a song Salman Khan के साथ again, and the best part is it's Kabir Khan. तो I was excited, then we met and she discussed with me about this particular song, and I think जितना जल्दी वो कनेक्ट हो गए थे उससे, and she wanted to see मैं कितनी जल्दी कनेक्ट होता हूँ इस song से फर्स्ट ऑफ ऑल। तो उन्होंने बताया नहीं कुछ मुझे, सिर्फ कैरेक्टर पता, तो मैं भी बहुत जल्दी कनेक्ट हो गया। बोला यार ये तो हमारी स्टोरी जैसा है, you know I have elder brother too, and हमारा बॉन्डिंग और मेरा इनका बॉन्डिंग, ये लड़की है मैं लड़का हूँ, लेकिन हम लोगों का बॉन्डिंग दोनों का लड़के जैसा ही है प्रॉपर। तो मैं बहुत जल्दी कनेक्ट हो गया। Then we started working on this song particular, कि हमने पहले स्टोरी बनाया इस गाने की। सबसे पहले तो कैरेक्टर को मैं समझा, उन्होंने मुझे समझाया, मैं समझा कैरेक्टर को, फिर उसमें थोड़ा और इनपुट किया हम लोगों ने और स्टोरी डेवलप किया। उसके बाद हम रिहर्सल पे Dance कोरियोग्राफ मूवमेंट्स करने आए। तो हम लोगों को वो, हम लोग का पैटर्न ही वो है, बॉस का पैटर्न ये है कि पहले स्टोरी बनाओ गाने की, 3 मिनट के गाने में एक फिल्म जैसी स्टोरी बनाओ, उसके बाद उसको कंपोज करो, तो आप कैरेक्टर के साथ रहते हो। तो हम लोग कैरेक्टर पकड़ चुके थे पहले ही, फिर हमने स्टोरी बनाया, फिर हमने एनालाइज किया कि मूवमेंट्स कौन सी कितनी सलमान भाई कितना होल्ड कर सकते हैं, और फिर उनके कैरेक्टर को पकड़ के उनका स्टाइल भी एक डालना पड़ता है पर्टिकुलर, उनका भी एक पर्टिकुलर स्टाइल है, उसको हम मिस नहीं कर सकते जो ऑडियंस को पसंद आता है। फिर सेकंड था सोहेल भाई थे इसके अंदर। अभी सोहेल भाई को भी Dance कितना ईजी है कितना डिफिकल्ट, उनको उनके कैरेक्टर के हिसाब से करना है और सलमान भाई के स्टाइल के उनको भी मैच करना है अभी। तो it was exciting at the same time थोड़ा डिफिकल्ट भी था, because जब सलमान भाई आते तो हम लोगों को एक्स्ट्रा मूव्स करना पड़ता है कंपोज। <laughs> करके रखना पड़ता है।
Because वो क्या, हाँ।
उनके दिमाग को कोई पकड़ नहीं सकता है कौन सा कब अच्छा लग जाए उनको। आप खड़े खड़े हिलते रहो तो बोले कि ये क्या किए कर, ऐसा था। तो रही बात ये मोमेंट की, ये सब तो basically I have a younger brother also and I do to him, ये सब मैं ऐसा बहुत करता था उसके साथ में। तो ये गाना बेसिकली हमने कंपोज हंसते हंसते कर लिया। सोचा पहले था डेवलपमेंट के टाइम पे, कैरेक्टर को पकड़ने के टाइम, उसके बाद में सोचना बंद कर दिया। फिर हमने बोला अभी हम सिर्फ करेंगे मोमेंट्स और देखते क्या क्या आता है। तो ये मोमेंट्स उसी तरीके से आया। और फिर ये मोमेंट था, ये भी मैं जस्ट सोच रहा था कुछ अपने आप को मार मार के, तो इन्होंने पकड़ लिया वो क्या किया तूने, फिर उसमें मैंने फुट मोमेंट डाल दिया। तो जब कुछ ऐसी स्पेशल चीज़ें बनती है वो आप सोच के करोगे तो कभी नहीं बनेगी, ये हमारा मानना है, इनका ये मानना है, मेरा ये मानना है। सोचोगे आप तो आप घूम जाओगे उसके अंदर। आप जितना इंस्टेंट करते रहोगे चीज़ों को उतना वो मोमेंट्स बनती रहती है।